ये देखिए दोस्तों 100 रुपे का जो नया नोट है वो लॉंच कर दिया है ये कुछ आपके सामने इस तरीके का दिखता है 100 रुपे का नोट इसकी जो पेपर कॉलिटी है वो सेम वही पेपर कॉलिटी का इस्तमाल किया गया है इसके अंदर जो 2500 का नोट है आपने देखा साइज इसमें कोई फरक नहीं किया गया है साइज सेम रखा गया इसका ठीक है साइज का कोई फरक नहीं है बस पेपर की कॉलिटी जो है वो बढ़िया क्वलिटी का कर दिया है और एक चीज़ आपने इसमें गोर की होगी वीडियो के अंदर के 500 2000 के नोट के अंदर गांधी जी की तस्वीर है वो नहीं दिखेगी ये सेम नोट जो है आज से 30 साल पहले भी इन्होंने ऐसा ही लॉंच किया था लेकिन तब छपाई बंद करके इन्होंने ऐसा नोट छापने शुरू कर दिये थे लेकिन अब इस नोट को वापस इन्होंने बंद करके ऐसे नोट छापने शुरू कर दिये है लेकिन इसकी जो पेपर कोलिटी है उसको बढ़िया कर दिया है ताकि जो नोट है वो जल्दी खराब ना हो ऐसे नोट मेरे पास दो अभी आये है और मैं आपको ये भी जान कर देदू कि ये नोट जो मेरे पास है जहां से ये नोट बनते हैं जहां पे नोट की छपाई होती है वहां से ये नोट मुझे मिले है उन्होंने मेरे पे वहां एक मेरा जो दोस्त है वहां काम करता है जिसने मुझे ये दो नोट है वो दो ही नोट अरेंज करके दिये हैं ये दोस्तों आपके पास लगबग मार्च अप्रेल के अंदर मार्च अप्रेल के बाद साहित ये मार्केटिक अंदर नोट आएंगे अभी जो छपाई हो रही है सोरपे की नोट की वो लगबग ऐसी सरकार चाप रही है और मैं दूसरी चीज़ आपको बोलना चाहूँगा अगर आपने अभी तक वीडियो को सेर नहीं किया है तो इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा आप सेर करें ताकि बाकी लोगों को भी इस नोट की जानकारी के बारे में मालूम चल जाए और ये भी मालूम चल जाए कि 100 के नोट के उपर से अब गांदी जी की तस्वीर अपसे नहीं आएगी और दूसरी चीज़ मैं आपको ये बतना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप सेर कीजिए और दूसरी चीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और सबस्क्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को ताकि मैं आपको अब मेरा जो नेक्स वीडियो हैगा मैं उसमें आपको जान कर दे पाऊँगा इस नोट के बारे के अंदर बाकी खास बात के अंदर प्लस जो 50 के नोट लॉंच होए है 20 के नोट लॉंच होएंगे जो 10 रुपे के नोट लॉंच होएंगे उसकी तस्वीर भी उसके वीडियो भी मैं आपको बता पाऊँ ठैंक यू